नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। और दोस्तों, आज हम बना रहे हैं बेकरी स्टाइल के पिस्ता बिस्किट्स, बहुत ही बढ़िया, सॉफ्ट और बहुत इजी स्टाइल में, तो आप भी इन्हें घर पे आसानी से बना सकते हैं। आइए बनाना शुरू करते हैं। और इससे पहले आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी क्लिक कर लें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे और हमारी वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। बिस्किट्स बनाने के लिए देखिए यहाँ पर हमने सबसे पहले लिया है बटर। तो यहाँ पे हम लेंगे 50 ग्राम बटर और बटर को हैंड ग्राइंडर की सहायता से बीट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने ये हैंड बीटर ले लिया है और इस तरह से बटर को मैश करेंगे, पहले अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसके बाद डाल देंगे इसके अंदर शुगर। तो यहाँ पे मैंने 50 ग्राम बटर में 50 ग्राम ही शुगर डाल दी है। दोनों को लगभग पाँच से सात मिनट तक बीटर की सहायता से, आपके पास ऐसा बीटर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप स्पून की सहायता से भी इसको मिक्स कर सकते हैं। स्पून की सहायता से भी बिल्कुल से अच्छा फ्लफ़ी हो जाता है बटर जो है वो। तो और बटर की जगह पे यहाँ पे आप घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और डालडा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल हो उससे आप इसको बना सकते हैं। तो इस तरह से ये जो कांटी है ना, इसकी सहायता से भी हम इसको बीट कर सकते हैं। तो काफ़ी ऑप्शंस होते हैं इसको फ्लफ़ी करने के लिए और कोई ज़रूरी नहीं कि आपके पास बीटर हो तभी बनेगा, बिना बीटर के भी बन सकता है। स्पून की सहायता से और या फिर जो फॉक्स होते हैं उनकी सहायता से आप इसको मैश करना होता है, या फिर नहीं तो हाथों की सहायता से भी इस तरह से मैश किया जा सकता है। अब देखिए ये बिल्कुल अच्छे से फ्लफ़ी हो गया है। तो हमने इसको लगभग तीन से चार मिनट तक और अच्छे से मिक्स किया है, बीट किया है इसको। और एकदम से जब क्रीमी क्रीमी हो जाता है तो हम जो बाकी के इंग्रेडिएंट है वो इसके अंदर मिक्स करेंगे। इसके लिए देखिए मैंने यहाँ पे लिया है थोड़ा सा सबसे पहले वनीला एक्सट्रैक्ट और इलायची पाउडर। तो सबसे पहले तो बैटर को अंदर जो है दोनों को मिक्स कर लेते हैं ताकि इसका जो फ्लेवर है वो बहुत ही बढ़िया आए बिस्किट्स का और बहुत ही सॉफ्ट बनेगी। इसके अंदर हम टू टेबल स्पून बेसन, टू टेबल स्पून सूजी, ये बारीक वाली सूजी है, और फोर टेबल स्पून गेहूँ का आटा।
या फिर ऑल पर्पज़ फ्लावर यानी मैदा यूज़ कर सकते हैं आप। जो भी आपको अच्छा लगे वो यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, आटा या फिर मैदा। दोनों से भी बिस्किट्स अच्छे बनते हैं, कलर भी सेम ही आता है, कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं होता है और टेस्ट भी सेम ही होता है। तो आपको जो अच्छा लगे वो आप यहाँ पे यूज करें। सभी को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और साथ में मैंने आधा टीस्पून बेकिंग सोडा डाल दिया है। यहाँ पे हम बेकिंग सोडा यूज कर रहे हैं। यहाँ पे मैंने आज बेकिंग पाउडर नहीं लिया है, बेकिंग सोडा यूज किया है ताकि बिस्किट्स अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट हो, इसलिए और फूले भी, इसलिए मैंने यहाँ पे बेकिंग सोडा यूज किया है। तो आधा टीस्पून बेकिंग सोडा मिक्स करके और अच्छे से एक डो बना लेते हैं। डो प्रिपेयर करेंगे। ना तो इसमें पानी डालना है, ना ही दूध डालना है। अगर दूध और पानी किसी चीज़ का आप यूज करेंगे तो बिस्किट्स जो है वो कड़क हो जाएँगे। तो इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है। तो देखिए इस तरह से थोड़ा सा मुट्ठी से देख लीजिए, आप चेक कर लीजिए कि जो डो है वो बन रहा है कि नहीं बन रहा है। अगर ये थोड़ा सा आपको यदि सूखा लगे, ड्राई लगे, तो आप इसके अंदर एक स्पून घी डाल करके और इसको थोड़ा सा चिकना कर सकते हैं। अब देखिए इसको मैं 10 मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देती हूँ ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। और दूसरी तरफ जो कुकर है उसके अंदर मैं नमक फैला देती हूँ और इसको प्रीहीट कर लेते हैं। लगभग पाँच मिनट तक हम मैं इसको हाई गैस पे प्रीहीट करूँगी और तब तक हमारा जो डो है वो भी सेट हो जाएगा। तो जब तक हमारा कुकर प्रीहीट हो रहा है तब तक हम अपने बिस्किट्स बना लेते हैं। दूसरी तरफ तो ये दस मिनट हो गए हैं और इस तरफ मैंने ये देखिए ये लिया है इडली स्टैंड और इसके अंदर मैंने ये जो मिठाई वाले कप्स आते हैं उनको इस तरह से फ्लैट कर लिया है और इन पे लगा देते हैं ताकि हमारी बिस्किट्स जो है ना मुझे ये से फ्लैट चाहिए। तो फ्लैट बिस्किट्स आप बना रहे हो तो उसके लिए यहाँ पे पेपर लगा दें। और पेपर से एक और अच्छी बात होती है कि बिस्किट्स नीचे से जलते नहीं हैं, ज़्यादा बेक नहीं होते हैं, ऊपर और नीचे का कलर बिल्कुल सेम आता है। इसलिए मैंने यहाँ पे ये जो लड्डू वाले जो पेपर है वो लगा दिए हैं। अब इस तरफ से जो डो है वो उसे निकाल लेंगे और प्लेट के अंदर मैंने लगाया क्योंकि प्लेट के कॉर्नर्स ऊँचे हैं, तो जितनी मोटाई आपको चाहिए ना उतनी मोटी आप इसको बेल लें। और इसके ऊपर मैं लगा देती हूँ थोड़ा सा पिस्ता, तो यहाँ पे पिस्ते की कतरन से इसको गार्निश करेंगे और फिर इसको हम कट कर लेंगे।
तो यहाँ पे मैंने लिया है ये एक छोटा सा ग्लास और इससे आप ग्लास, कटोरी जो भी हो आपके पास में, उससे आप इसकी ऐसे कटिंग कर सकते हैं। मोटा या बारीक आप अपनी इच्छा के अनुसार रख सकते हैं। तो साइड कॉर्नर्स को हटाएँगे और नाइफ़ की हेल्प से इसको इस तरह से उठाएँगे, क्योंकि हाथों से उठाएँगे तो ये टूट जाएँगे। तो नाइफ़ की हेल्प से इसे उठाएँगे और इस तरह से एक एक डब्बी के अंदर और एक एक बिस्किट्स लगा देंगे। तो आपकी जितनी इडली स्टैंड में जितने भी इसके पार्ट होंगे उतने ही ज़्यादा आप बिस्किट बेक कर पाएँगे। तो इस कुकर भी हमारा प्री हीट हो गया है तो बिस्किट्स को मैंने कुकर के अंदर रख दिया है और अब हम इसको लगभग 10 से 15 मिनट तक मीडियम फ्लेम में पकाएँगे। ना हम फ्लेम का हाई रखेंगे ना लो, और जो कुकर की सीटी है उसे निकाल देना है। तो कुकर की विसिल को निकाल दिया है और इसको 10 से 15 मिनट तक बेक कर लेंगे। 10 से 15 मिनट के बाद हम चेक करेंगे, देखिए हमारे बिस्किट्स कैसे बने हैं। तो अभी आप देख सकते हो बिस्किट्स कितने अच्छे बेक हुए हैं, बहुत ही बढ़िया इनका कलर आया है, बहुत ही अच्छे बेक हुए और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है। तो आप भी इस तरह के बिस्किट्स घर पे ज़रूर ट्राई करें। देखिए फूल करके भी कितने बड़े हो गए हैं ना बिस्किट्स, अच्छे तैयार हुए, बहुत ही बढ़िया। देखिए नीचे से भी नहीं जले हैं, बहुत ही बढ़िया बेक हुए हैं, बहुत अच्छा इनका कलर आया है। Thanks for watching. Video को लाइक करना।